फ्रेंड्स, बच्चों को बाहर का खाना खाना बेहद पसंद होता है और लेकिन हमारी कोशिश यही रहती है कि हम अपने बच्चों को हेल्दी दें ताकि उनकी सेहत के लिए अच्छा हो और टेस्टी भी हो। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और बच्चों की फेवरेट भी है। बच्चों को ये बहुत पसंद आती है, साथ में बड़ों को भी बहुत पसंद आती है। तो चलिए मिलकर बनाते हैं। Hello friends, welcome to my channel Renu tadka kitchen corner. तो चलिए मिलकर बनाते हैं ये हेल्दी ब्रेकफास्ट जो कि बच्चों को बहुत पसंद आएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पे ले लिया है मैंने एक बड़ा बर्तन, भगोनी जैसा, आप बड़ा या छोटा जैसे भी ले सकते हैं। और उसमें मैंने डाल दिए चार ग्लास पानी। तो पानी हमें इतना लेना है कि भगोनी आधी से ज्यादा फुल हो जाए। तो ये देखिए इतना पानी मैंने इसमें ले लिया है और इसको मैं इसको बॉईल होने दूंगी। गैस की फ्लेम कर दी है ऑन। चलिए इसे बॉईल होने देते हैं। तो पानी जब तक बॉईल होता है, यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप मैक्रोनी। ये एक कप और वन फोर्थ कप है, मतलब एक कप और वन फोर्थ कप और है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ या तो पास्ता ले सकते हैं इस तरह का मैक्रोनी वाला, या फिर किसी भी शेप का पास्ता आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए पानी यहाँ पे हमारा बॉईल होने लग गया है। अब इसी स्टेज पे मैं डाल दूंगी इसमें एक चम्मच ऑयल। एक चम्मच या थोड़ा सा और डाल सकते हैं। ऑयल डालने से क्या होगा, जब हम इसमें पास्ता डालेंगे तो वो आपस में चिपकेगा नहीं, स्टिकी नहीं होगा। ऑयल डालने से पास्ता हमारा खिला खिला रहेगा। और मैं इसमें डाल दूंगी एक चम्मच नमक। तो नमक डालने से भी पास्ता थोड़ा सा नमकीन हो जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पे नमक भी डाल दूंगी। और फ्रेंड्स ये दोनों चीजें आपको तभी डालनी है जब पानी में बॉईल आने लगे। तो पानी में बॉईल आ गया है अच्छे से। अब मैंने इसमें डाल दिया ये पास्ता। तो पास्ता डालते ही देखिए पानी का वो जो टेम्परेचर है वो डाउन हो गया, तो इसलिए मैं इसको एक बार चला दूंगी अच्छे से ताकि पास्ता नीचे भी ना चिपके बॉटम में। और ये देखिए बिल्कुल खिला खिला है ऑयल डालने से। तो 10 मिनट के लिए हम इसे पास्ता को बॉईल होने देंगे जब तक ये अच्छे से बॉईल नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और पास्ता हमारा अच्छे से यहाँ पे कुक हो चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। थोड़ा सा निकाल के एक प्लेट में हम इसको इस तरह से चम्मच से प्रेस करके देखेंगे। देखिए इजीली कट रहा है, इसका मतलब ये अच्छे से कुक हो गया है। गैस की फ्लेम कर दूंगी मैं ऑफ। दो से तीन मिनट के लिए इसको इसी पानी में छोड़ देंगे और बाद में इसको ड्रेन आउट कर लेंगे और साफ पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि इसका जो स्टार्च है वो पूरी तरह से निकल जाए और ऑयल भी। यहाँ पे मैंने रख लिया एक पैन और गैस की फ्लेम कर दिया है ऑन और इसमें मैं डाल दूंगी दो से तीन चम्मच ऑयल। ऑयल हो गया है यहाँ पे हमारा अच्छे से गर्म और मैंने यहाँ पे कुछ वेजीज काट के रखी हैं। तो ये शिमला मिर्च है, गाजर है, एक प्याज है और हरी मिर्च है। इसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है और इन्हें हमें धीरे धीरे फ्राई करना है। तो सबसे पहले मैं डाल दूंगी हरी मिर्च। दो हरी मिर्च लिए मैंने, इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
अब प्याज डाल दूँगी तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए और इसे मैंने इस तरह से लंबा लंबा काट लिया है। आप चाहें तो छोटे छोटे पीसेस में भी काट सकते हैं। इसे भी गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो प्याज हमारा भुन चुका है, अब मैं इसमें डाल दूँगी गाजर। तो मैंने एक गाजर यहाँ पे बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर ली है और साथ में शिमला मिर्च भी डाल दूँगी। तो आधी शिमला मिर्च ली है मैंने और इन्हें हमें फ्राई कर लेना है। तो हमें इनको थोड़ा सा क्रंची रखना है, बिल्कुल कुक नहीं करना है। एटी परसेंट हमें इन्हें कुक करना है। थोड़ा सा क्रंची रखेंगे तो अच्छा लगेगा। अब मैंने ले लिया था यहाँ पे तीन से चार कली लहसुन की, उसे मैंने छोटा छोटा काट लिया था। उसे भी मैं डाल दूँगी। लहसुन डालने से पास्ता का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, हम बना रहे हैं यहाँ पे वाइट सॉस पास्ता। तो ये सारी सब्ज़ियाँ हमारी कुक हो गई है। तो वेजेस हमारे यहाँ एटी परसेंट पक गई है। अब मैं इसमें डाल दूँगी नमक। तो आधा चम्मच नमक डाला है मैंने, अभी ज़्यादा नहीं डाला है क्योंकि बाद में भी डालेंगे। और आधा चम्मच यहाँ पे मैंने डाली है फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च। तो वाइट सॉस पास्ता में काली मिर्च ही जाती है, रेड मिर्च नहीं जाती है। और आधा चम्मच मैं यहाँ पे डाल दूँगी ऑरिगेनो और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। और इन सबको हमें अच्छे से मिला लेना है। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें हम बाद में भी डालेंगे जब हम इसका sauce बनाएँगे, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स वगैरह। तो आप अभी कम ही डालिए, नमक भी कम डालिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सब्ज़ियाँ हमारी अच्छे से कुक हो गई हैं। अब गैस की फ्लेम कर दूँगी मैं ऑफ़। अब इन सब्जियों को रख देंगे हम एक साइड में और यहाँ पे मैं ले लूँगी एक कढ़ाई। आप कढ़ाई या फ्राई पैन कुछ भी ले सकते हैं। और इसमें मैं डाल दूँगी तीन चम्मच बटर और बटर को मेल्ट होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, बटर हो गया है मेल्ट और यहाँ पे मैं डाल दूँगी तीन चम्मच मैदा। तो हमें ध्यान रखना है कि जितना हम बटर लेंगे उतना ही हमें मैदा डालनी है। तो मैंने तीन चम्मच बटर लिया था तो तीन चम्मच ही मैं इसमें मैदा डालूँगी और इसको इस तरह से कंटिन्यूसली हमें चला के इसको भूनना है मैदा को, जब तक कि इसमें से खुशबू नहीं आने लगे। ये देखिए, आप इसे कंटिन्यू चलाते रहिए, बस इसको जलने नहीं देना है, इसलिए मीडियम फ्लेम पे इसको कंटिन्यू चलाते हुए इस तरह से भून लेना है। और ये जो बीच में लम्स पड़ रहे हैं इसे आप चम्मच से दबाते जाइए। तो ये देखिए, मैदा हमारा अच्छे से भुन चुका है, बिल्कुल अलग अलग हो गया है ना। पहले कैसे लम्स बन रहे थे और ये बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी ये दूध। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास दूध लिया है, थोड़ा थोड़ा दूध डालूँगी और दूध जो है वो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, ना तो गर्म ना ठंडा। रूम टेम्परेचर पे दूध है और इसको मैं डाल के इस तरह से कंटिन्यू चलाऊँगी। आप आप देख सकते हैं ये जो लम्स बन रहे हैं इसे धीरे धीरे आप चम्मच से डिजोल्व करते जाइए या फिर इस तरह से आप रेगुलर चलाते जाएँगे इसको तो वो धीरे धीरे अपने आप डिजोल्व हो जाएँगे। बस लम्स नहीं पड़ने चाहिए। गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और अगर आप अच्छे से मैदा की सिकाई करेंगे, उसको अच्छे से सेकेंगे, भूनेंगे तो ये जो लम्स हैं वो टूट जाएँगे और बहुत अच्छा सा हमारा यहाँ पे वाइट सॉस बनके रेडी हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जितने भी जो लम्स थे वो सारे डिजोल्व हो गए और ये बहुत ही अच्छी कंसिस्टेंसी में एक sauce की तरह बन गया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा थिक लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा दूध और डाल दूँगी बाद में। तो ये देखिए।
और ये देखिए, इस तरह की फ्लोइंग कंसिस्टेंसी हमें इसकी चाहिए। ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच ऑरिगेनो। तो ऑरिगेनो हमने पहले भी डाला था और अभी वाइट सॉस में भी हम ऑरिगेनो डाल रहे हैं फ्लेवर के लिए, टेस्ट के लिए। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल दूँगी यहाँ पे मैं। आधा चम्मच नमक डालूँगी। नमक पहले भी डाला था और बटर में भी नमक था, इसलिए नमक मैं बहुत ज़्यादा नहीं डालूँगी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फ्लेवर के लिए थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स डाल दूँगी। अब इन सबको हमें अच्छे से मिला लेना है। ये देखिए। तो वाइट सॉस पास्ता को और ज़्यादा क्रीमी, रिच फुल और टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें डाल दूँगी चीज़ क्यूब्स। तो एक चीज़ क्यूब का आधा मैंने इसमें डाला है मतलब आधी चीज़ क्यूब मैंने इसमें डाली है, बाद में मैं और डाल दूँगी इसमें। तो इसको भी मिला लेंगे ताकि अच्छे से मेल्ट हो जाए। अब जो वेजेस हमने फ्राई करके रखी हुई थी वो भी हम इसमें मिक्स कर देंगे और इन वेजेस को इस क्रीमी सॉस में अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बिल्कुल डिफरेंट। और ये पास्ता जिसे हमने बॉईल करके रखा हुआ था ये भी हम इसमें डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो sauce थी उसकी कोटिंग पास्ता पे हो जाए और जो वेजेस हमने फ्राई करके रखी हुई थी वो भी अच्छे से मिल जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छे से कोटिंग हुई है पास्ता के ऊपर वाइट सॉस की और जो वेजेस हमने डाली थी गाजर, और कितनी अच्छी लग रही है, एकदम कलरफुल लग रही है, रेड ग्रीन। तो ये देखिए। तो फ्रेंड्स, वाइट सॉस पास्ता बनके हमारा यहाँ पे बिल्कुल रेडी हो गया है। गैस की फ्लेम कर दी है मैंने ऑफ। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लग रही है ना एकदम कमाल का, एकदम टेस्टी, जिसे देखते ही खाने का मन करे, बस ऐसा लगता है कि बस टूट पड़ो अगर इस तरह का क्रीमी पास्ता मिल जाए तो। और इसमें मैं डालूँगी एक बहुत ही जादुई चीज। तो ये है चीज जादुई वाली, जिसे इसके ऊपर इस तरह से अगर हम ग्रेट करेंगे तो फिर बच्चे तो क्या बड़े भी भागे चले आएँगे इसे खाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने टोटल दो चीज क्यूब इसमें डाली है, आधी पहले डाल दी थी और ये वन एंड हाफ अभी मैं इसमें ग्रेट करके डाल दूँगी ऊपर से। फ्रेंड्स, चीज आप इसमें पहले भी डाल सकते हैं, लेकिन ऊपर से इस तरह से आप अगर ग्रेट करके डालेंगे तो ये बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है देखने में और बच्चे तो इसे देखते ही खींचे चले आएँगे इसे खाने के लिए। और ऊपर से मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, जिसे देखने में बहुत ही कलरफुल, बहुत ही सुंदर लगता है। ये देखिए कितना मस्त लग रहा है देखने में ही, तो खाने में तो कितना टेस्टी होगा, देखने में ही इतना सुंदर है तो। तो फ्रेंड्स, I hope आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी, क्योंकि ये बच्चों की फेवरेट है ये रेसिपी, बच्चों को पास्ता बहुत पसंद होता है। तो एक बार आप इसे ज़रूर बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिए और बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, एक बार बनाएँगे तो बहुत आसानी से बन जाएगी। तो बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।